नमस्कार, TPV NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिल जांगिड़। चलिए रुक करते खबरों की तरफ। जयपुर में उप जिला प्रमुख के चुनाव में एक बार फिर खेला देखने को मिला। जिला प्रमुख में बीजेपी को सफलता मिलने के बाद उप जिला प्रमुख चुनाव में कांग्रेस का खेला देखने को मिला, जिसका परिणाम रहा कि कांग्रेस के मोहन डागर उप जिला प्रमुख बने। दरअसल उप जिला प्रमुख के चुनाव में बीजेपी को 25 और कांग्रेस को 26 वोट मिले, जिससे कांग्रेस के जिला प्रत्याशी मोहन डागर ने बीजेपी प्रत्याशी राजकंवर को एक वोट से मात दे दी। जयपुर जिला उप प्रमुख के लिए बीजेपी कांग्रेस के बीच सीधी टक्कर थी। बीजेपी के दो प्रत्याशी शारदा यादव और मनोज कुमार ने नाम वापस ले लिया था। सीधा मुकाबला कांग्रेस के मोहन डागर और बीजेपी की राजकंवर के बीच था। भरतपुर जिले के नंदबई पंचायत समिति में उप प्रधान पद पर भाजपा के भूपेंद्र फौजदार को निर्विरोध निर्वाचित किया गया। नवनिर्वाचित उप प्रधान ने भाजपा पार्टी से अपना नामांकन दाखिल किया। निर्धारित समय तक अन्य कोई नामांकन दाखिल नहीं होने पर रिटर्निंग अधिकारी हेमराज गुज्जर ने भूपेंद्र फौजदार को निर्विरोध विजय घोषित कर दिया। बाद में रिटर्निंग अधिकारी ने नवनिर्वाचित उप प्रधान को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाते हुए प्रमाण पत्र सौंपा।
की जनता जनार्दन का तहे दिल से धन्यवाद व्यक्त करूंगा। इन्होंने मेरे चुनाव को स्वयं का चुनाव समझा और मैं यही कहना चाहूँगा कि ये मेरी नहीं, मेरी जनता की जीत है। आपने फिर से मेरे परिवार पर, मुझ पर विश्वास जताया। जिस तरह मेरे पिताजी ने कार्य किया, मैं भी उसी तरह आपकी सेवा में हमेशा समर्पित रहूँगा और आप लोगों से ये विश्वास दिलाता हूँ कि आपको जब मेरी आवश्यकता है मैं आप लोगों के बीच में मौजूद पाऊँगा। आप कभी भी मुझे याद करेंगे, मैं आपके बीच में रहूँगा और कोई भी काम आप कभी भी मुझे बताएंगे, मैं आपके साथ रहूँगा।
पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट का चौवालीसवां जन्मदिन प्रदेश भर में जोशो खरोश के साथ मनाया गया। सभी जगह पायलट समर्थकों ने कई कार्यक्रम किए। सचिन पायलट को जन्मदिन की बधाई देने वाले पोस्टर लगाए गए। जयपुर में भी बैनर पोस्टरों की भरमार रही। पायलट ने राजधानी के कई मंदिरों में जाकर पूजा अर्चना की। सबसे पहले वे जयपुर के खोले गए हनुमान जी मंदिर गए। इसके बाद शिव मंदिर और अन्य मंदिरों में जाकर दर्शन किए और पूजा अर्चना कर आशीर्वाद लिया। इसके बाद अपने निवास पर उन्होंने प्रदेश भर से आए अपने समर्थकों से मुलाकात की। पायलट से मिलने के लिए सुबह से समर्थक जयपुर पहुंच गए थे। भारी भीड़ देखते हुए सिविल लाइंस में उनके बंगले की रोड पर वाहनों की आवाजाही बंद कर दी गई थी। पायलट ने अपने सभी समर्थकों का आभार जताया।
आज मेरे जन्मदिन के अवसर पर बहुत से लोगों ने शुभकामनाएं दी हैं। मैं सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। अनेकों लोगों ने आकर आज अपना आशीर्वाद, सानिध्य, स्नेह और समर्थन मुझे दिया।
पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के जन्मदिन पर चित्तौड़गढ़ जिले के ग्राम पंचायत भादसोड़ा में गौशाला और ईदगाह परिसर में पौधारोपण किया गया। इस मौके पर सरपंच और स्थानीय कांग्रेस कार्यकर्ता उपस्थित रहे। सभी ने इन पौधों के संरक्षण का संकल्प लिया।
राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने अगले छह महीने में करीब तेरह हजार पदों पर होने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं का कैलेंडर जारी कर दिया है। इसके तहत सितंबर 2021 से फरवरी 2022 तक राजस्थान में नौ प्रतियोगी परीक्षाएं होंगी। इसमें प्रदेश भर के लगभग 50 लाख अभ्यर्थी शामिल होंगे। सात परीक्षाएं इसी साल दिसंबर तक होंगी, जबकि दो परीक्षाएं अगले साल फरवरी में कराई जाएंगी। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के परीक्षाओं का कैलेंडर जारी करने का युवाओं ने स्वागत किया है। जोधपुर कैंसर रिसर्च इंस्टीट्यूट के लिए भूजल विभाग की जमीन छोड़ने की मांग पर अधिकारी कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति मुख्यमंत्री के नाम जिला कलेक्टर को ज्ञापन दिया। भूजल विभाग की कर्मचारी यूनियन के प्रतिनिधि ने कहा कि मुख्यमंत्री बजट घोषणा में कैंसर रिसर्च इंस्टीट्यूट खोलने की घोषणा की गई थी। उसमें जमीन की आवश्यकता को देखते हुए मेडिकल कॉलेज के पास तीन जगह जमीन पड़ी थी। इसके बावजूद मेडिकल कॉलेज प्रशासन ने भूजल विभाग की बिल्डिंग तोड़ने की योजना बना दी, जिसका संघर्ष समिति विरोध करती है।
हम सभी अधिकारी कर्मचारी भूजल विभाग से आए हैं। भूजल विभाग का मुख्यालय जोधपुर में है। वर्तमान बजट घोषणा में मुख्यमंत्री ने महोदय ने यहाँ cancer institute and research centre की घोषणा की थी, जिसके तहत मेडिकल प्रशासन को ज़मीन चाहिए थी। मेडिकल प्रशासन के पास तीन ऑप्शन थे ज़मीन के। एक तो मेडिकल प्रशासन के खुद के मेडिकल कॉलेज में ज़मीन उपलब्ध है, उनके जस्ट सामने डिस्कॉम के क्वार्टर बने हुए हैं, वहाँ ज़मीन उपलब्ध है। तीसरा ऑप्शन था भूजल विभाग का, जहाँ ज़मीन उपलब्ध थी, खाली ज़मीन, जो भूजल विभाग प्रशासन उनको देने के लिए तैयार था। लेकिन मेडिकल प्रशासन अपनी हठधर्मिता और मुख्यमंत्री महोदय की महत्वाकांक्षी योजना को अटकाने के चक्कर में हमारी बिल्डिंगों को तोड़ने पर उतारू है, जिसे हम कतई सहन नहीं करेंगे।
जोधपुर जिले में लूणी के पूर्व विधायक जोगाराम पटेल पर हमला हुआ है। धवा पंचायत समिति सदस्यों को मतदान केंद्र तक ले जाने के दौरान ये वारदात हुई। हमलावरों ने गाड़ी पर पथराव कर दिया था। पथराव से जोगाराम पटेल जख्मी हो गए। उनका सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में प्राथमिक उपचार किया गया।
एक बहुत बड़ा कांच, बहुत बड़ा पत्थर मेरे कांच पे मारा और कांच के बाद मेरे ऊपर लगा जो ये चोटें आई।
जयपुर जिले में तुंगा थाना इलाके के बल्लूपुरा गांव में पानी के मुद्दे पर दो पक्षों में झगड़ा हो गया। इस लाठी बाटा जंग में आधा दर्जन लोग घायल हो गए। गंभीर घायल एक महिला समेत दो जनों को जयपुर रेफर किया गया। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हुआ है।
कल बल्लूपुरा में जो झगड़ा हुआ है और उसमें महिलाओं के साथ में मारपीट हुई है, उसके लिए हम हमारे विप्र सेना की तरफ से हमने ज्ञापन दिया है और हम प्रशासन से जल्द से जल्द निष्पक्ष त्वरित कार्रवाई की मांग करते हैं और परिवार को सुरक्षा की मांग करते हैं।
आज दिनांक सात नौ दो हज़ार इक्कीस को सुबह करीब सात बजे थाने पर सूचना मिली थी कि बल्लूपुरा गांव में राजपूतों और ब्राह्मणों के झगड़ा हो रहा है, जिस पर मौके पर पुलिस गई तो मौके पर जो है झगड़ा कर रहे राजपूत पक्ष के चार लोगों को धारा एक सौ इक्यावन सी आर पी सी बंद किया गया है तथा दूसरे पक्ष की तरफ से आशीष शर्मा ने रिपोर्ट दी दी है, जिस पर मुकदमा दर्ज कर अनुसंधान जारी है।
जोधपुर डीएसटी टीम ने बासनी थाना हलके के मधुबन पुलिस चौकी के सामने चक्री सट्टा खेलते छह लोगों को गिरफ्तार किया। इनके पास से पंद्रह हजार सात सौ रुपए बरामद हुए। इन लोगों को बाद में मधुबन पुलिस चौकी के सुपुर्द कर दिया गया। आगे की कार्रवाई बासनी थाना पुलिस कर रही है। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम उन बच्चों के लिए वरदान साबित हो रहा है जो पैदाइश से ही कई तरह की शारीरिक समस्याओं से जूझ रहे थे। इस कार्यक्रम के तहत ऐसे बच्चों का इलाज मुफ्त में किया गया और अब वे स्वस्थ जिंदगी जी रहे हैं। मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर हंसराज भदालिया ने जयपुर में बताया कि फुलेरा के रहने वाले सत्यनारायण सैनी की आर्थिक हालत अच्छी नहीं थी। उनका चार साल का बेटा चंद्रशेखर जन्मजात हृदय रोग से जूझ रहा था। सत्यनारायण ने चंद्रशेखर को कई जगह दिखाया, लेकिन वे इलाज का खर्च उठाने में सक्षम नहीं थे। एक दिन जब राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम की मोबाइल टीम बच्चों की स्क्रीनिंग के लिए आई तो उसे चंद्रशेखर की बीमारी का पता चला। मोबाइल हेल्थ टीम ने उसे जयपुरिया अस्पताल रेफर कर दिया। जयपुरिया अस्पताल में 27 अगस्त को विशेषज्ञ डॉक्टरों की टीम ने बालक का ऑपरेशन किया। ऑपरेशन सफल रहा और चंद्रशेखर को कुछ दिन बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। पिता सत्यनारायण सैनी की खुशी का आज कोई ठिकाना नहीं है। वे राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम विशेषज्ञ चिकित्सकों और सरकार के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करते नहीं थक रहे हैं। प्रतापगढ़ जिले के भंबोरी में अखिल भारतीय जणवा समाज युवा शक्ति का दसवां सामूहिक रक्तदान शिविर श्री चारभुजा मंदिर पर संपन्न हुआ। रक्तदान शिविर में चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, उदयपुर और पाली सिरोही के लोग दूर दूर से पहुंचे। उदयपुर आईजी चित्तौड़गढ़ जिला पुलिस अधीक्षक एडिशनल एसपी डूंगला उपखंड अधिकारी ने रक्तदाताओं का हौसला बढ़ाया। शिविर में रक्त संग्रहण के लिए Udaipur MB hospital, Saral blood bank, Geetanjali hospital की टीम ने मिलाकर 503 यूनिट का रक्त संग्रहण किया। सीकर में सूरत अगासी माता मंदिर में चल रही भागवत कथा के अंतिम दिन बेटा पढ़ाओ संस्कार सिखाओ अभियान का नारा गूंजा। कथावाचक संदीप महाराज ने कहा कि भगवान राम और कृष्ण में अकूत संस्कार थे, मगर आज के बच्चों में संस्कारों की बहुत कमी है। इसको देखते हुए तीन साल से एक अभियान छेड़ा गया है। यह बेटा पढ़ाओ संस्कार सिखाओ अभियान बेटों को संस्कारित करने का कार्य करता है। अगर बेटे संस्कारित होंगे तो बेटियां और समाज दोनों सुरक्षित रहेंगे। कथावाचक संदीप महाराज और सभी भक्तजनों ने इस अभियान की जमकर सराहना की। भीलवाड़ा जिले में करोई से राजस्थान के प्रसिद्ध तीर्थस्थल चारभुजा गढ़बोर के लिए 35 भक्तों का जत्था पैदल रवाना हुआ। 110 किलोमीटर की यात्रा 9 दिन में पूरी होगी। रात्रि विश्राम जडोल माता जी के यहाँ होगा। भारत ने ओवल क्रिकेट टेस्ट जीत लिया है। मैच के पांचवें और अंतिम दिन मेजबान इंग्लैंड को भारत ने एक सौ सत्तावन रन से हराया और श्रृंखला में 2-1 की बढ़त बना ली। भारत ने पहली पारी में एक सौ इक्यानवे रन बनाए थे। जवाब में इंग्लैंड ने 290 रन बनाकर 99 रन की बढ़त ले ली। भारत ने दूसरी पारी में चार सौ छियासठ रन बनाकर इंग्लैंड को तीन सौ सड़सठ रन का लक्ष्य दिया, लेकिन इंग्लिश टीम 210 रन पर ही सिमट गई। शतक सहित 138 रन बनाने वाले Rohit Sharma man of the match रहे। इस ऐतिहासिक जीत के बाद न सिर्फ भारत बल्कि ब्रिटेन सहित सारी दुनिया में रह रहे भारतीय खुशी से झूम उठे। खेल प्रेमी जयपुर तो खुशी से एक बार फिर गुलाबी गुलाबी हो गया। जरा जज्बात तो देखिए।
इंडिया ने जो टेस्ट मैच जीता वाकई में काबिल तारीफ़ है कि पचास साल बाद किसी विदेशी पिच पे जाके मतलब इतनी अच्छी परफॉर्मेंस देना और उसके अकॉर्डिंग जो लीड थी हमारे पास 99 ऑलरेडी इंग्लैंड कर चुका था। बट उसको फिर भी चेस करते हुए जीतना एक मतलब बहुत ही ज़्यादा खुशी का पल है। ऐसे पल बहुत ही कम आते हैं और अब ये देख के लग रहा है कि जो इंडिया का जो क्रिकेट है मतलब अपने गोल्डन एरा में आ रहा है। जो हम लोगों के टीम एफर्ट्स थे, जो हमारी बॉलिंग, बैटिंग वगैरह सबने अपना ना काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है कल। तो काफ़ी अच्छा फील हुआ मतलब काफ़ी लंबे टाइम बाद एक अच्छा एक टेस्ट मैच देखने को मिला हमें।
टीम इंडिया ने जो कल परफॉर्म किया है उसको मतलब देखते हुए जो ना सारे भारतीय युवाओं में जो ना जोश और उमंग भरा हुआ है और इसी तरह की परफॉर्मेंस हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि आगे आने वाले फ्यूचर्स में जो भी मैचेस हों उसमें इंडिया इसी जोश और जुनून के साथ आगे बढ़े और जीत हासिल करे।
इंग्लैंड पर भारतीय टीम ने जो विजय पाई उसके लिए बहुत बहुत बधाई और ख़ासकर बुमराह ने बहुत अच्छी बॉलिंग की है।
भारतीय क्रिकेट टीम ने पूरा एक टीम वर्क के साथ काम किया। बुमराह और भारतीय बॉलर्स ने बहुत अच्छी बॉलिंग करी, खासकर शार्दुल ठाकुर का जो ऑलराउंड प्रदर्शन था वो अल्टीमेट था।
बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए TPV NEWS.